Hello Dosto, मैं CMA Gaurav, welcome to you on your YouTube channel IPLAP learning beyond theory के इस वीडियो में आज मैं लेकर आया हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़। दोस्तों, आप सभी को जिस फॉर्म का इंतज़ार था वो फॉर्म GST PORTAL पर अब लाइव हो गई है। GST PORTAL पर GST PMT-09 form live कर दी गई है और अब आप अपने GST CASH LEDGER के अमाउंट को किसी भी हेड में ईजिली ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आपने पहले GST चालान पेमेंट्स में कोई भी गलती करी है तो इसे अब आप बिल्कुल ठीक कर सकते हैं और साथ में किसी दूसरे हेड में पड़ा अमाउंट भी ट्रांसफ़र करके अदर हेड्स की पेमेंट्स के लिए यूटिलाइज कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको लाइव अमाउंट ट्रांसफ़र करके बताने वाला हूं और पूरा वीडियो एक एक करके आपको बड़ी सरल भाषा में समझाऊंगा, तो जुड़े रहिए इस वीडियो के अंत तक। बहुत ही सरल फॉर्म है और आप भी इसे बड़ी आसानी से सीख सकते हैं और ईजिली आप ट्रांसफ़र कर पाएंगे। GST PMT-09 forms को समझने के लिए हमने अपना GST PORTAL लॉगिन कर लिया है। अभी आप देख रहे होगे मैं डैशबोर्ड पे लॉगिन हूँ और डैशबोर्ड पे मुझे दिखा रहा है मेरा electronic cash ledger balance IGST head में दो हज़ार रुपये, CGST head में दस हज़ार तीन सौ बावन रुपये और SGST head में दस हज़ार तीन सौ बावन रुपये। यहाँ से मुझे CGST head से पैसा निकाल के मुझे IGST head और अपने कुछ अलग हेड में पैसे ट्रांसफ़र करने हैं। तो ट्रांसफ़र करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको सर्विस टैब में जाना है। सर्विस टैब्स के अंदर आप लेजर हेड में जाओगे और लेजर हेड में जाने के बाद आप यहाँ से जाओगे electronic cash ledger. Electronic cash ledger में आप जैसे ही मूव करोगे आपको यहाँ पे एक लिंक दिखेगा, file GST PMT-09 form for transfer of amount. ठीक है, ये वो लिंक है जहाँ से आप अपना GST PMT-09 form open करोगे। यहाँ पे मेरे पास कैश लेजर बैलेंस दिखा रहा है। इस कैश लेजर बैलेंस को मैं अगर ओपन करता हूँ तो मुझे यहाँ पे दिखता है कि IGST head के टैक्स में कोई बैलेंस नहीं है, इंटरेस्ट में मेरे पास 2000 का बैलेंस है, CGST के टैक्स हेड में बैलेंस है और SGST के टैक्स हेड में बैलेंस है। ठीक है, अब जो मुझे पैसा ट्रांसफ़र करना है वो CGST से अलग-अलग हेड में ट्रांसफ़र करने हैं, वैसे ही SGST head से अलग-अलग हेड में ट्रांसफ़र करने हैं। तो मैं अपना फॉर्म ओपन करता हूँ। फॉर्म मेरा ओपन हो गया है। इस फॉर्म के टोटल तीन पार्ट हैं। पहले पार्ट में आपको आपका जो करंट बैलेंस है कैश लेजर का वो बैलेंस आपको दिखेगा। ठीक है, दूसरे बैलेंस, दूसरे हेड में आपका जो कैश लेजर का प्रीव्यू बैलेंस है, यानी कि जब आपने अपने रिकॉर्ड्स नीचे ऐड कर दिए हैं, यहाँ से जब अपने रिकॉर्ड्स आप ऐड कर दोगे तो आपको ये प्रीव्यू बैलेंस दिखेगा कि अब आपका कैश लेजर बैलेंस क्या होने जा रहा है। ठीक है, और तीसरा सेक्शन जैसे मैंने आपको बताया, यहाँ से आप यहाँ पे क्या करते हो, यहीं से आप अपना रिकॉर्ड अपडेट करते हो, यानी कि यहीं से आप ट्रांसफ़र करते हो। ठीक है, अब इसे समझने की सबसे इंपॉर्टेंट ज़रूरत है। ठीक है, यहाँ से आप करोगे add record. Add record sections के थ्रू हम एक एक करके अपने मेजर हेड से दूसरे मेजर हेड में और साथ में उसके माइनर हेड में पेमेंट को ट्रांसफ़र करेंगे। ठीक है, इसे करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले सेलेक्ट करना है अपना मेजर हेड, यानी कि वो हेड जिससे आपको पैसा ट्रांसफ़र करना है। तो मुझे अगर CGST head से पैसा ट्रांसफ़र करना है तो मैं CGST head select करता हूँ। फिर आप सेलेक्ट करोगे अपना वो माइनर हेड जिस हेड में CGST से रिलेटेड आपका पैसा पड़ा हुआ है। ठीक है, तो मैं जैसे टैक्स सेलेक्ट करता हूँ तो मुझे ये बैलेंस दिखता है कि दस हज़ार तीन सौ बावन रुपये मेरे CGST head के टैक्स हेड में बैलेंस अभी है। ठीक है, उसके बाद आपको अपना वो मेजर हेड सेलेक्ट करना है जिस हेड में आप पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हो। मैं यहाँ CGST head के टैक्स हेड से IGST head के टैक्स हेड में, ठीक है, मैं यहाँ पे आठ हज़ार तीन सौ बावन रुपये ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ। ये रिकॉर्ड अब ऐड करने के बाद मैं यहाँ पे सेव करूँगा। सेव जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको इसे यस करना है। यस करते ही आपका एक रिकॉर्ड यहाँ पे ऐड हो जाएगा, जिसे आप यहाँ देख सकते हो कि आपने कौन सा हेड और में आपने ये पैसा ट्रांसफ़र करा है। अब इसे ऐड करने के बाद अगर आप अपना बैलेंस दोबारा से चेक करोगे यहाँ पे cash ledger balance preview of updated balance, तो आपको दिखेगा कि IGST head में अब आपके पास आठ हज़ार तीन सौ बावन रुपये हैं और CGST head में सिर्फ बैलेंस दो हज़ार रुपये का पड़ा है। ठीक है, और SGST head का बैलेंस मेरा एज it is है। ठीक है, इसके बाद मैं अगेन क्या करता हूँ, अपना CGST head again choose करता हूँ। माइनर हेड में यहाँ पे टैक्स का चूज करूँगा तो मुझे यहाँ बैलेंस दिखाएगा कि अब जो बैलेंस आपके पास पड़ा है CGST head के टैक्स हेड में वो सिर्फ दो हज़ार रुपये पड़ा है। उसके बाद अब मुझे ये पैसा CGST head के ही फीस वाले कॉलम में, ठीक है, ये दो हज़ार रुपये ट्रांसफ़र करने हैं ताकि मैं अपनी लेट फीस को पे कर सकूँ। ठीक है, ये करने के बाद मैं यहाँ पे सेव रिकॉर्ड्स करके मैं यस प्रेस करूँगा। ठीक है, अब यहाँ पे हमने दो रिकॉर्ड ऐड किए हैं। पहला रिकॉर्ड मेरा CGST head से IGST head के टैक्स हेड में जा रहा है और दूसरा मेरा CGST के टैक्स हेड से CGST के ही मेरे किस हेड में, फीस वाले हेड में दो हज़ार रुपये जा रहे हैं। अब मुझे ये अपना बैलेंस अगर मैं दोबारा चेक करूंगा तो मुझे दिख रहा है मेरा cash ledger balance CGST head में जो था वो जीरो हो गया है टैक्स हेड में, और वो कहाँ पहुंच गया है, फीस हेड में दो हज़ार रुपये, और साथ में बाकी का बैलेंस मेरा IGST head में पड़ा है। वैसे ही मुझे ये SGST का भी करना है, तो मैं अगेन यहाँ पे क्या करता हूँ, अपना सेलेक्ट करता हूँ SGST head, my major head, और यहाँ से मैं टैक्स हेड में आईजीएसटी में मैं कितना पैसा ट्रांसफ़र करूँगा, आठ हज़ार तीन सौ बावन रुपये, और यहाँ से मैं इसे सेव करूँगा। इसके बाद मैं यहाँ एसजीएसटी हेड को सिलेक्ट करूँगा और उसके बाद मैं यहाँ टैक्स हेड को सिलेक्ट करके ये जो दो हज़ार रुपये बैलेंस मेरा बचा हुआ है इसे मैं एसजीएसटी हेड के ही किस कॉलम में, इस फीस कॉलम में यानी कि माइनर हेड में दो हज़ार रुपये सेव कर दूंगा। सेव करने के बाद टोटल मैंने चार रिकॉर्ड अपडेट किए हैं। चार रिकॉर्ड मेरे हैं। पहले मेरा सीजीएसटी हेड से आईजीएसटी हेड के टैक्स अमाउंट में, सीजीएसटी हेड के टैक्स अमाउंट से सीजीएसटी के फीस अमाउंट में, एसजीएसटी हेड के टैक्स अमाउंट से आईजीएसटी के किस अमाउंट में, मेरे टैक्स अमाउंट में, और एसजीएसटी के टैक्स अमाउंट से एसजीएसटी के फीस अमाउंट में यह पैसा ट्रांसफर होगा। ये रिकॉर्ड अपडेट करने के बाद अगर आप अपना बैलेंस देखोगे तो ये बैलेंस अब इस तरह से होगा। कैश लेजर का नया बैलेंस सोलह हज़ार सात सौ चार रुपये, इंटरेस्ट सेक्शन में आपके दो हज़ार रुपये, सीजीएसटी हेड में आपके पास टैक्स अमाउंट में कोई बैलेंस नहीं रह गया जो पहले हमारे पास यहाँ पे दस हज़ार तीन सौ बावन था, और ये दो हज़ार रुपये आपके फीस हेड में पहुँच गए सीजीएसटी हेड के और एसजीएसटी हेड के। ठीक है, इसके बाद आपको ये सारा रिकॉर्ड ऐड करने के बाद आपको करना है proceed to file. Proceed to file के करने के बाद आप अपना final detail of amount to be transfer from one accounts head, वो आप यहाँ पे आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि आप ये फाइनली अब ट्रांसफ़र क्या करने वाले हो। ठीक है, उसके बाद आपको करना है वेरीफाई, ऑथराइज सिग्नेटरी सेलेक्ट करना है और file GST PMT zero nine form पे क्लिक करके यस प्रेस करना है। ठीक है, इसके बाद आपको एक वार्निंग आएगा, वार्निंग को आप रीड आउट करना चाहें तो रीड आउट कर लीजिए। उसके बाद आप अपना डीएससी और ईवीसी के थ्रू आप इसे फाइल विथ ईवीसी कर सकते हैं। You are about to file GST PMT zero nine, would like to proceed. जी हाँ बिल्कुल, हमने ये लाइव वीडियो बनाई है तो हम इसे प्रोसीड करते हैं और हम प्रोसीड करने के बाद हम ओटीपी का वेट करेंगे कि हमें एक ओटीपी रिसीव हो। ओटीपी इंटर करने के बाद आप करेंगे इसे वेरीफाई। जैसे ही वेरीफाई करेंगे आपके पास फाइलिंग सक्सेसफुल का एक मैसेज आ जाएगा और साथ में आपको ये एक्नॉलेजमेंट नंबर भी दे दी जाएगी। ठीक है, इसके बाद आपने करना है ओके। ओके के बाद अगर आप अपना view file GST PMT nine zero form वाले लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप अपना सर्च बाय एआरएन जो भी हमने कॉपी किया था उसके थ्रू सर्च करके देख सकते हैं कि आपने यहाँ पे क्या करा था। ठीक है, form GST PMT zero nine को फाइल करने के बाद अगर आप अपना करंट कैश लेजर बैलेंस अगर आप दोबारा देखोगे और इसके लिए अब जो आप इसे इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखोगे आपका अमाउंट अब दूसरे हेड में ट्रांसफ़र हो गया है और वो सक्सेसफुली आपके दूसरे हेड में दिखा रहा है। जैसे आप देखो यहाँ पे आपका टैक्स अमाउंट आईजीएसटी हेड में अब सिक्सटीन थाउजेंड हो गया है और साथ में ही सीजीएसटी हेड के और एसजीएसटी हेड के हेड में भी फीस अमाउंट में टू हज़ार, दो हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये अब शो कर रहा है और मेरी सी जी एस टी हेड के टैक्स अमाउंट मेरी नील बैलेंस हो गई है। तो ये पूरा प्रोसेस था और इस प्रोसेस के थ्रू आप अपना ईजिली किसी भी हेड के मेजर हेड के इस प्रोसेस के थ्रू के थ्रू आप अपना कैश लेजर में पड़ा बैलेंस आप ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे प्लीज़ शेयर कीजिए और हमें कमेंट कीजिए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में जो बेल का आइकन है उसे भी प्रेस करना ना भूलें।